रहमान रहीम। सैयदना करीमन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ईयर क्लास। आज हम लोग ऑनलाइन लेक्चर के लेक्चर नंबर टेन के साथ कंटिन्यू करेंगे और आज हम सॉलिड पोर्शन की यानी क्वेश्चन ऑन सॉलिड की एक्सरसाइज को टेकअप करेंगे। अगर आप ये गौर करें तो आपके पास ये क्वेश्चन नंबर जो वन है उसका part number two part number two three और फोर ये आपने करना है। और अगर आप गौर करें तो टू में क्या है? Amorphous solids have sharp melting point no वो तो क्रिस्टलाइन सॉलिड का होता है। B undergo clean cleavage when cut with knife no ये भी कट काटे नहीं जा सकते, ये बहुत हार्ड होते हैं। Have perfect arrangement of atom no बिल्कुल भी नहीं। Can possess small region of orderly arrangement हाँ इसमें थोड़े थोड़े रीजन्स होते हैं जिनका हम जो तरतीब से होते हैं, जिनको हम क्रिस्टलाइट्स कहते हैं। ये इसका जो इसकी, इसके आंसर की ये जो डी ऑप्शन है, जो इसका सही बिल्कुल आंसर है, अगर आप उसे अंडरलाइन करना चाहें तो you can underline या सर्कल जैसे भी आपकी बुक में आंसर लिखा हुआ आप उसे वैसे कर सकती हैं। ठीक है तो ये देखें ये कौन सी ऑप्शन होगी, फिर आपके पास इसकी डी ऑप्शन होगी। चलें नेक्स्ट आगे ज़रा देखें तो तीसरा क्वेश्चन देखें क्या लिखा हुआ तीसरा MCQ the molecule of carbon dioxide in dry ice form dash from the form the क्या बनाते हैं? मतलब जो ड्राई आइस है कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स क्या बनाते हैं, किस तरह? ये लिखा हुआ ionic crystals, covalent crystals, molecular crystal and any type of crystal. नहीं, इसमें देखें जो ऑप्शन मुझे जो बेस्ट लग रही है वो ये लग रही है कि मॉलिक्यूलर क्रिस्टल, क्योंकि आयनिक क्रिस्टल तो हो नहीं सकती क्योंकि ये यहाँ पे आयंस नहीं है। कोवलेंट क्रिस्टल इसलिए नहीं हो सकती कि कोवलेंट कंपाउंड नहीं है या कोवलेंट एलिमेंट नहीं है, जैसे ग्रेफाइट में होता है, कार्बन में होता है। हम लोग वहाँ यहाँ पे कोवलेंट या आयनिक का कॉन्सेप्ट ना तो हमने स्मार्ट सिलेबस में पढ़ा है और ना ही यहाँ पे हम इसे अप्लाई करेंगे। तो इसका मतलब है कि कार्बन डाइऑक्साइड एक मॉलिक्यूल है, CO2, CO2 molecule है ना, जिसमें एक कार्बन और दो ऑक्सीजन है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके लिए बेहतरीन जो ऑप्शन नजर आती है वो कौन सी है, मॉलिक्यूलर क्रिस्टल्स की। और आप इसे जो है वो सर्कल भी कर सकते हैं। ये जनाब आपने सर्कल कर लिया, आप अपनी बुक पे भी इसे सर्कल कर सकती हैं। और ये आपके पास नेक्स्ट जो है तीसरा चौथा MCQ, which of the following is pseudo solid. Pseudo का मतलब होता है झूठ मूठ के सॉलिड, झूठ मूठ, ठीक है, फॉल्सी सॉलिड जिन्हें आप ये कह सकते हैं। तो इनमें कौन कौन से हैं, calcium fluoride, glass, sodium chloride and all. नहीं, देखें सारे सॉलिड हैं, झूठ मूठ का कोई नहीं है, सिर्फ ग्लास सुपर कूल्ड लिक्विड है। अगर आप इसकी ऑप्शन देखें तो ये इसकी रीजन उसने बताई होगी चौथे में, ये देखें glass is a pseudo solid. क्यों? क्योंकि इसमें कोई ऑर्डरली अरेंजमेंट पार्टिकल्स नहीं होते, ठीक है, क्योंकि जो ट्रू सॉलिड्स होते हैं उनमें एटम खास तरतीब से जुड़े होते हैं। तो अगर आप इनको जो है वो करना चाहें तो आप इसको कौन सी ऑप्शन को टिक करेंगे? बी ऑप्शन को, which is glass, ठीक है। तो glass is a pseudo solid, ठीक है। नेक्स्ट जो है हम लोग क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू को अगर देखें आप तो क्वेश्चन नंबर टू जो है, यानी इसमें और तो कोई नहीं है ना मेरा ख्याल है, हाँ नहीं ये नहीं है। और चलें नेक्स्ट जो है वो हम लोग question number two fill in the blanks देखें। पहले फिल इन द ब्लैंक्स, हालांकि इसमें से कुछ ऐसी फिल इन द ब्लैंक्स होंगी जो आपने नहीं पढ़ी होंगी लेकिन आपको याद करनी पड़ेंगी, क्योंकि उसने स्मार्ट सिलेबस में पूरा क्वेश्चन टू लिखा हुआ है, तो आप इसको क्वेश्चन टू को पूरा करेंगे। देखें, in crystal lattice the number of nearest neighbouring neighbours of each atom is called the dash. जो एटम्स आयनिक सॉलिड्स होते हैं उनके गिर्द जितने भी एटम्स होते हैं, जितने भी आयन्स होते हैं, उनको हम कोऑर्डिनेशन नंबर कहते हैं। तो पहली खाली जगह में क्या आएगा? कोऑर्डिनेशन नंबर। अगर आप इसे अपनी बुक में लिखना चाहें तो लिख सकती हैं को आर डी नेशन, ठीक है, कोऑर्डिनेशन नंबर। तो ये आपके पास पहले खाली जगह का जवाब आ गया। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर टू, अगर आप देखें तो उसका जो सेकंड पार्ट है, दूसरी खाली जगह क्या लिखी हुई है देखें, there are dash Bravais lattices. अब ब्रेविस लैटिसेस का कॉन्सेप्ट तो आपने कहीं पर भी नहीं पढ़ा हुआ, तो यहाँ पे उसने चौदह लिखे हुए हैं। इनका नंबर्स आपने बस ऐसे याद रख लेना है। इसका कॉन्सेप्ट आपने अपनी बुक में शायद नहीं पढ़ा हुआ स्मार्ट सिलेबस में, तो आपको बस इसको वैसे याद करना जरूरी है। उसके बाद आगे क्या लिखा हुआ है जी, एमसीक्यू नंबर, सॉरी खाली जगह नंबर तीन, वो क्या है जी, a pseudo solid is regarded as dash liquid. Dash liquid, pseudo solid वो होते हैं जो झूठ मूठ के सॉलिड होते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ है कि आप इन्हें आर्जी तौर पर सॉलिड बनाते हैं, तो इनको सुपर कूल्ड लिक्विड कहते हैं। क्या कहते हैं? Super cooled liquid. तो इसका मतलब ये हुआ कि अब आप लोगों ने इसमें तीसरे में क्या लिखना है, सुपर कूल्ड लिक्विड।
ठीक है, आ, ये स्पेलिंग ठीक हो गया। उसके बाद अगर आप इसका दूसरे ऑप्शन में देखें तो इसमें आपने यहाँ पे क्या लिखना है, वन फोर फोर्टीन। ठीक है, नेक्स्ट अगर आप एमसीक्यू खाली जगह नंबर चार देखें तो वो कौन सी है जनाब आपके पास, ग्लास में begin to crystallize by a process called annealing. ये भी आपको याद रखना पड़ेगा, एनीलिंग प्रोसेस है। एनीलिंग जो है ग्लास को ठंडा करने का एक तरीकाकार है और एक स्पेसिफिक मॉडरेट स्पीड के साथ इसको ठंडा करने का एक प्रोसेस है। तो देखें यहाँ पे लिखा भी होगा एनीलिंग के बारे में, glass is usually considered as amorphous solid. ये एमॉर्फस वाकई इसकी कोई शेप बाकायदा नहीं होती, because it is formed by super cooling of liquid, यानी इसको बहुत ज्यादा तेजी, सुपर कूलिंग का मतलब यहाँ पे क्या है, तेजी से। सुपर कूलिंग का मतलब यहाँ पे क्या है, तेजी से किसी चीज को ठंडा करना। और इसी तरह आगे क्या लिखा हुआ जी कि when this liquid is cooled with moderate rate, जब इसको थोड़ा सा मुनासिब सी स्पीड से, अगर तेजी से ठंडा करेंगे तो इसकी कोई शेप नहीं बनेगी, लेकिन अगर आप इसे दरमियानी स्पीड के साथ ठंडा करेंगे तो ये जो है वो कुछ पार्टिकल्स इसके जो है ना वो अरेंज हो जाते हैं और वो क्रिस्टलाइज हो जाता है। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, एनीलिंग, जिसमें हम ग्लास की बाकायदा शेप बनाते हैं, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, एनीलिंग। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास जो चौथा खाली जगह, चौथी खाली जगह है उसका आंसर क्या है, एनीलिंग। ठीक है, आगे पांचवी खाली जगह देखें तो crystalline solid which exhibit exhibit the same dash in all direction are called dash, यानी वो crystalline solid which exhibit the same क्या कर सकते हैं, देख लें नीचे आंसर में क्या लिखा हुआ है, अगर आप इसको चेक करना चाहें तो पांचवा जो है वो इसमें देखें प्रॉपर्टीज आर कॉल्ड आइसोट्रोपिक। हाँ, आ, ये आप लोगों ने एनिस्ट्रोपिक का तो पढ़ा हुआ है। एनिस्ट्रोपी वो प्रॉपर्टी है जो डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट होती है। तो जैसे आपने उसके बारे में पढ़ा हुआ था, ये जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है या इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, थर्मल कंडक्टिविटी है, ये वो सारी प्रॉपर्टी थी जो डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट होती हैं। मगर जब आप बात करेंगे क्रिस्टलाइन सॉलिड की तो उनकी तमाम प्रॉपर्टीज बिल्कुल सेम होंगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास पांचवें जो खाली जगह है इसमें एक खाली जगह में क्या आएगा, प्रॉपर्टीज। ठीक है, ये प्रॉपर्टीज, और दूसरे में in all direction same properties होंगी, in all direction are called isotropic solid. Anisotropic होते तो डिफरेंट होनी थी, सेम है तो इसको हम क्या कहेंगे, आइसोट्रोपिक।
Isotropic tropic solid, ठीक है, हाँ सॉरी, आइसोट्रोपिक सॉलिड। लें जनाब, आपके पास ये हो गया। उसके बाद अगर आप इसको जो है वो, अ, बुक में सॉल्व करना चाहें तो आप इसे कर सकते हैं। Thank you. अब मैं आपको अगला पोर्शन करवाता हूँ सिर्फ दो मिनट के लिए। जी तो बच्चों, अब अगर आप क्वेश्चन नंबर, अ, जो स्मार्ट सिलेबस का आपका पार्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, उसको देखें तो क्या लिखा हुआ है कि what are solid, solid की definition, give general properties of solid, ये भी पहले जो चैप्टर आपने पढ़ा है उसके पहले टॉपिक में ये लिखा हुआ है। और आगे आपने इसमें जो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैं और एमॉर्फस सॉलिड, एमॉर्फस सॉलिड में डिफरेंस भी देखना है। तो सबसे पहले तो डेफिनेशन है, आप अपनी बुक से भी इसको देख सकते हैं। ये जो जहाँ से सॉलिड पोर्शन शुरू होता है उसके सबसे पहले वाली लाइन तो वो आपकी उसकी वो हो जाएगी, डेफिनेशन हो जाएगी। उसके बाद आगे उसकी प्रॉपर्टीज भी लिखी हुई हैं। मैं यहाँ पे आपको इसका ओवरव्यू दे देता हूँ, आप इसको चेक कर लें कि ये क्या है, सॉलिड क्या है। There are some substances which are rigid, hard and definite volume, यानी सॉलिड की प्रॉपर्टी है कि वो रिजिड भी होते हैं, सख्त भी होते हैं। रिजिड हार्ड का मतलब सेम है, और डेफिनेट शेप भी होती है, यानी इनकी कोई बाकायदा शक्ल होती है। सॉलिड के बारे में आपने इससे पढ़ा हुआ है। और आगे उसकी एग्जांपल दी हुई है, कौन सी है जनाब, ग्लास है, प्लास्टिक है, शुगर है, क्रिस्टल आइस है, क्रिस्टल्स हैं और आइस है। चलें नेक्स्ट आगे इनकी जनरल प्रॉपर्टीज को डिस्कस करते हैं। तो पहली प्रॉपर्टी वही आपको पता है कि सॉलिड किससे मिलकर बनते हैं, एटम, आयंस और molecules are closely packed. Closely packed का मतलब होता है वो एक दूसरे के बिल्कुल करीब होते हैं। दूसरी अगर इसकी प्रॉपर्टी देखें तो इनके melting point, boiling point, volatility low होती है, वेपर प्रेशर लो होता है। अब इनके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होते हैं और वोलेटिलिटी और वेपर प्रेशर लो होते हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि सॉलिड में मॉलिक्यूल एक दूसरे के क्लोजली पैक्ड होते हैं। क्लोजली पैक्ड होने की वजह से उनके दरमियान जो है force of attraction, cohesive force of attraction, cohesive force of attraction क्या होती है कि एक मॉलिक्यूल में एटम में आपस में कशिश की कुव्वतों को कोहेसिव फोर्सेस कहते हैं। अगर वो दूसरे के साथ फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन करेंगे तो उन्हें एडहेसिव फोर्सेस कहेंगे। वो भी इंशाल्लाह आप लोग हायर क्लासेस में पढ़ लेंगे, एडहेसिव फोर्सेस और कोहेसिव फोर्सेस क्या होती हैं। तो अभी इनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्यों ज़्यादा आते हैं? क्योंकि इनमें मॉलिक्यूल में कशिश की कुव्वतें ज़्यादा होती हैं, इसलिए इनको पिघलाना या इनको उबालना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसी तरह अगर आप इनके लो वोलेटिलिटी का मतलब है कि ये वेपर्स बहुत कम बनाते हैं। वोलाटाइल लिक्विड के बारे में आपने टेंथ क्लास में भी पढ़ा हुआ है <clears throat> सॉरी, आपने टेंथ क्लास में भी पढ़ा हुआ है और वो वोलाटाइल लिक्विड के बारे में पढ़ा है। तो यहाँ पे वोलाटिलिटी एक प्रॉपर्टी है, लिक्विड का वेपर्स में कन्वर्ट होने का प्रोसेस उसे वोलाटिलिटी कहते हैं। इसी तरह आगे क्या लिखा हुआ है, अगर आप गौर करें तो लो वेपर प्रेशर, मतलब मॉलिक्यूल आपस में अट्रैक्शन रखते हैं, इसका वेपर्स के फॉर्म में जाना मुश्किल हो जाता है। जब वेपर्स के फॉर्म में जाना मुश्किल होता है तो इनका वेपर प्रेशर भी क्या होता है, कम होता है। ठीक है, आगे इनकी तीसरी प्रॉपर्टीज वो आ, बड़ी सिंपल सी है कि जो एटम, आयन और मॉलिक्यूल्स हैं इन अ सॉलिड, सॉलिड में कैनॉट मूव रैंडमली, वो बेतरतीब हरकत नहीं कर सकते। इसी तरह अगर आप देखें there are, there may exist well ordered arrangement of particles such as solid are called crystalline solid and while other having no order arrangement of particles are called amorphous. इसका मतलब ये है कि प्रॉपर्टीज में कि कुछ ऐसे हैं जो प्रॉपर्ट पार्टिकल्स खास तरतीब से होते हैं उन्हें क्रिस्टलाइन सॉलिड कहते हैं, और जिनमें पार्टिकल खास तरतीब से नहीं होते उन्हें हम क्या कहते हैं, एमॉर्फस सॉलिड्स। ठीक है, अब आगे अगले जो क्वेश्चन है इसका पार्ट देखें तो उसमें आगे इनमें आपने डिफरेंस देखना है। डिफरेंस देखें तो क्रिस्टलाइन सॉलिड के बारे में क्या लिखा हुआ है कि रेगुलर अरेंजमेंट होती है। एमॉर्फस सॉलिड में क्या होता है कि ये रेगुलर अरेंजमेंट, और दूसरा अगर आप देखें तो एमॉर्फस में देखें तो क्या लिखा हुआ है, इरेगुलर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स। इसी तरह आ, आगे क्या लिखा हुआ है कि they have regularity in their shape crystalline solid में, और दूसरे में देखें they have irregular shape. उसके बाद आगे क्रिस्टलाइन सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट शार्प होता है, क्योंकि किसी भी क्रिस्टलाइन सॉलिड की जो प्रॉपर्टीज हैं वो हम या उसकी जो पहचान है हम उसके मेल्टिंग पॉइंट से कर सकते हैं। तो आप इसे मेल्टिंग पॉइंट से, मेल्टिंग पॉइंट के बारे में आप ये कह सकते हैं कि फिक्स है इसका मेल्टिंग पॉइंट, लेकिन जब आप बात करते हैं उसकी एमॉर्फस सॉलिड की तो इनका मेल्टिंग पॉइंट फिक्स नहीं होता, वो एक टेम्परेचर रेंज में, वो एक टेम्परेचर रेंज में आके जो है वो अपने आप को मेल्ट करते हैं। तो इसका मतलब है कि इनका मेल्टिंग पॉइंट शार्प नहीं होता। ठीक है, तो आगे नेक्स्ट अगर आप देखें तो इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी, चौथी property, they have cleavage plane, यानी जब आप इन्हें तोड़ते हैं तो एक खास एंगल बना के तोड़ते हैं, जैसे क्लीवेज प्लेन कहते हैं। आपने पढ़ा होगा क्लीवेज एक प्रॉपर्टी है जिसमें हम किसी भी सॉलिड को तोड़ते हैं तो वो एक खास एंगल बनाकर एक दूसरे के ऊपर टूटते हैं। ठीक है, इसी तरह they don't have cleavage plane, ये चूंकि इनकी तरतीब ही नहीं है तो खास एंगल से कहाँ से टूटेंगे, इसलिए आप ये कह सकते हैं कि इनमें कोई क्लीवेज प्लेन नहीं होती। और क्रिस्टलाइन सॉलिड को ट्रू सॉलिड कहते हैं और एमॉर्फस सॉलिड को सूडो सॉलिड कहते हैं। और लास्ट में इनकी एग्जांपल है sodium chloride, carbon dioxide and iodine are true solid. यानी कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड तो आप गैस को समझते हैं, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड का भी आपने एक खाली जगह में या एमसीक्यूज में भी देखा हुआ है, उसमें आप ये कह सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड को ठंडा करके हम सॉलिड में कन्वर्ट करते हैं, जिसे हम ड्राई आइस कहते हैं। तो ड्राई आइस के हवाले से अगर आप इसकी बात करें तो ये सॉलिड है, लेकिन जब आप एमॉर्फस सॉलिड के एग्जांपल देखें तो प्लास्टिक, ग्लास एंड रबड़, ये इसकी प्रॉपर्टीज मतलब इसके एग्जांपल्स हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपकी रिवीजन है, मतलब जो आपके पास क्वेश्चन नंबर फाइव है उसको देखो तो क्या लिखा हुआ है, explain the following properties of crystalline solid, give three example of each. अब ये एनिसोट्रॉपी ये आपने पढ़ा हुआ है, इसकी वैसे तो आपकी बुक में दो एग्जाम्पल हैं, एक थर्मल कंडक्टिविटी की है, यानी जितनी आपकी बुक में एग्जाम्पल लिखी हुई है आप वही कर दें। और आगे क्लीवेज के बारे में लिखा हुआ है, हैबिट ऑफ क्रिस्टल है, आइसोमॉर्फिज्म है, पॉलीमॉर्फिज्म है, ट्रांजिशन टेम्परेचर है, सिमेट्री है एंड ग्रोइंग ऑफ क्रिस्टल है। तो ग्रोइंग ऑफ क्रिस्टल एक नई चीज है, बाकी मेरा ख्याल है सारी हैं। आ, देख लें कि अगर तो ये आपको बुक से मिल जाता है तो ठीक है, वरना हम जब रेगुलर क्लासेस आएंगे तो मैं आपको ये ग्रोइंग क्रिस्टल्स की डेफिनेशन भी बता दूंगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे क्वेश्चन नंबर फाइव का बी पार्ट देखें तो वो क्या लिखा हुआ है, how polymorphism and allotropy are related to each other. देखें पॉलीमॉर्फिज्म में भी यही आपने इसकी वो डेफिनेशन पढ़ी होगी। पॉलीमॉर्फिज्म में आपने कहा था कि पॉलीमॉर्फिज्म एक ही कंपाउंड की डिफरेंट क्रिस्टलाइन शेप होती हैं, लेकिन जब आप एलोट्रॉपी की बात करते हैं तो एलोट्रॉपी में आपने जो है वो क्या देखा था, एलोट्रॉपी किसी भी एलिमेंट की, ठीक है, किसी भी एलिमेंट की डिफरेंट क्रिस्टलाइन शेप, जैसे आपने सल्फर की देखी थी, कार्बन की देखी थी और टिन की देखी थी, तो ये एलोट्रॉपी के जुमरे में आती हैं। तो पॉलीमॉर्फिज्म में हम कंपाउंड को कंसीडर करते हैं। हाँ, एक बात है कि कंपाउंड या एलिमेंट जब इनकी बात करें तो आप इन्हें कहते हैं कि ये सब्सटेंस हैं, अशिया हैं, सब्सटेंस शय को कहते हैं। ठीक है, अब इसका मतलब है कि शय जो है एक ही शय मुख्तलिफ क्रिस्टलाइन शेप में पाई जा रही है, एलोट्रोपी में भी और पॉलीमॉर्फिज्म में भी। तो जब आप पॉलीट्रोपी की बात करते हैं तो वो एलिमेंट की बात करते हैं और एलिमेंट के हवाले से बात जो है वो कंसीडर करते हैं। और लेकिन जब आप बात करते हैं उसकी पॉलीमॉर्फिज्म की, तो पॉलीमॉर्फिज्म में हम कंपाउंड की बात करते हैं और कंपाउंड के हवाले से भी हम इसको देखेंगे। देखें ये आपके पास एलिमेंट की बात हो रही है, ये देखें, और इसमें आगे एग्जाम्पल अगर आप देखना चाहें तो इसकी एग्जाम्पल अगर आप देखें, सल्फर इसकी दो शेप्स हैं, रोम्बिक और मोनोक्लिनिक। इसी तरह ग्रे टिन और वाइट टिन के बारे में आपने पढ़ा हुआ था। लेकिन पॉलीमॉर्फिज्म में आप किसकी बात करते हैं, कंपाउंड की। यानी ये कह सकते हैं कि एक शेप डिफरेंट क्रिस्टलाइन, एक सब्सटेंस डिफरेंट क्रिस्टलाइन शेप में है, लेकिन इनका जो एक डिफरेंस है वो यही है कि एलोट्रोपी जो है वो एलिमेंट के हवाले से बात करती है और पॉलीमॉर्फिज्म कंपाउंड्स के हवाले से बात करते हैं। नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन नंबर सिक्स, अगर आप इस क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखें तो ये भी आपके स्मार्ट सिलेबस का हिस्सा है। डिफाइन स्मार्ट यूनिट सेल, ये मैंने आपको पूछी भी थी। What are unit cell dimension, dimension क्या होती हैं, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जी एक्सिस के अलोंग जो लेंथ होती हैं। और इसी तरह अगर आप बात करें how the idea of crystal lattice develop from the concept of unit cell, इसका आंसर आप लोग किसी भी की बुक से देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे वही यूनिट सेल के बारे में डेफिनेशन है, उसके बाद यूनिट सेल के डायमेंशन ए बी सी और अल्फा बीटा गैमा के बारे में बा, बात की हुई है। आपने एक यूनिट सेल बना देना है और आगे जो है वो एक यूनिट सेल क्रिस्टल लैटिस कैसे बनाते हैं। जितने भी यूनिट सेल हैं, जो unit cell is a geometrical shape, वो एक ज्योमेट्रिकल शक्ल होती है, और a box which with the repetition in three dimension. इसका मतलब है यूनिट सेल तीन सिमतों में एक्स वाई और जी एक्सिस के अलोंग अपने आप को अरेंज करते हैं और वो आपको क्रिस्टल लैटिस देते हैं, तो क्रिस्टल लैटिस इस तरह बनता है। इसी तरह नेक्स्ट बात करें तो आपके पास है unit cell is in other word is the building block of crystal lattice, यानी ये आप ये कह सकते हैं कि जो आपका क्वेश्चन था, क्वेश्चन क्या था वो भी देख लें एक दफा, कि आपने बताना है कि यूनिट सेल से क्रिस्टल लैटिस कैसे बनते हैं, तो वो भी आपने बता दिया कि ये थ्री डायमेंशन में मुख्तलिफ सिमतों में, मतलब तीन सिमतों में ए एक्स वाई और जी एक्सिस के अलोंग, तो उनके साथ इनकी एक तरतीब होती है यूनिट सेल की और फिर एक क्रिस्टल लैटिस बनती है। नेक्स्ट अगर आप क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी पार्ट देखें तो explain the seven crystal system and draw their shape, ये मैंने आपको बोर्ड पे बना के बड़ा प्यारा सा बना के आपको दिखाया था, आपने इसको देख लेना है और इंशाल्लाह क्वेश्चन उम्मीद तो की जा सकती है कि मैंने आपको ऑनलाइन लेक्चर में ये अच्छे तरीके से करवा दिया है। नेक्स्ट आगे जो है वो सॉलिड का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के आगे कोई पाँच या छह पार्ट्स हैं, ठीक है, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। आज के लिए इतना ही रखें, इनको याद कीजिएगा बेटा, अगर कोई इशू हो तो आप ग्रुप में या इनबॉक्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.